Hills Live में आप सभी का स्वागत है। मैं हूँ सूरज बर्मन और आज लेके आया हूँ आज ऐसा नया गेस्ट जो हालांकि रिसेंटली जो APSC 2022 का जो रिजल्ट डिक्लेयर हुआ उन उनमें से हमारा डिमा हासाओ से टॉपर्स Annesha Khersa और जो उन्होंने नाइन्थ रैंक सिक्योर किया है। तो आइए उनसे बात करते हैं। आ, सबसे पहले आप अपने बारे में थोड़ा बताइए हमारा व्यूअर्स को।
Um, Juthai and hello everyone, मेरा नाम Annesha Khersa है। आज मैं यहाँ पे सूरज जी के साथ बैठी हुई हूँ और मुझे Hills Live चैनल पे इनवाइट करने के लिए मैं thank you बोलना चाहती हूँ। और मैं यहाँ गडाइन राजी हाफलोंग से हूँ। Uh, मैं रिसेंटली uh, जो APSC CCE में रिजल्ट्स डिक्लेयर हुआ है 2022, उसमें मैंने ACS rank 9 सिक्योर किया है। और जिन्होंने मुझे विशेस uh, दिया है डायरेक्टली या सोशल मीडिया में, उनको मैं thank you बोलना चाहती हूँ।
आ, तो अनीशा जी सबसे पहला बताइए आपका स्कूलिंग कहाँ से हुआ है?
मेरा स्कूलिंग यहाँ पे सेंट एग्नेस कॉन्वेंट स्कूल से हुआ है।
स्कूलिंग और मैट्रिकुलेशन और कॉलेज आपका एजुकेशन।
हाँ, क्लास टेन तक मैट्रिकुलेशन वहाँ पे ही दिया है। फिर class eleven and twelve Haflong government college. फिर उसके बाद बैचलर्स परस्यू करने के लिए मैं गुवाहाटी गई थी, B S C in biotechnology from Asian Institute of Management and Technology जो गुवाहाटी यूनिवर्सिटी से एफिलिएटेड है। उसके बाद मास्टर्स भी बायोटेक्नोलॉजी में परस्यू करने के लिए मैं शिलोंग गई and I did it from Saint Anthony's College.
और सबसे पहले आप हमारे व्यूअर्स को बताइए कि आ, आपको मतलब अभी सिविल सर्वेंट <clears throat> सिविल सर्वेंट में आपको कैसा मतलब सिविल सर्वेंट के लिए आपको कै, कैसा इंस्पिरेशन या मोटिवेशन मिला जो सिविल सिविल सर्वे सिविल सर्विस ही चुनने के लिए?
एक्चुअली मैं ये नहीं बोल सकती हूँ कि ग्रोइंग अप मेरा ड्रीम सिविल सर्विस ही था, क्योंकि इतना एक्सपोजर नहीं है, इतना एक्सपोजर मिला नहीं है, कोई ऐसा था नहीं जो गाइडेंस दे सके। तो मैं गुवाहाटी गई थी कोरोना के टाइम पे, घर में थी। उसके बाद 2022 मुझे लगा कि ऐसे ही थी तो मतलब कुछ करना चाहिए, तो मैं बैंकिंग कोचिंग के लिए गई थी। उसके बाद एक फ्रेंड मिली मुझे जो यही सिविल सर्विस कोचिंग ले रही थी, तो उससे बातचीत करके थोड़ा सा इंस्पिरेशन आया, थोड़ा इंटरेस्ट आया सब्जेक्ट में। उसके बाद मुझे लगा कि आ, मतलब कुछ कुछ बेसिक थिंग्स है, जैसे कि फॉर एग्जांपल कॉन्स्टिट्यूशन या बेसिक ज्योग्राफी अपने ही स्टेट का, मुझे लगा कि ये सब का नॉलेज तो मुझे है ही नहीं। तो मतलब रिसर्च किया, फिर पढ़ते पढ़ते इंटरेस्टिंग लग गया, तो मुझे लगा कि हाँ मुझे यही परस्यू करना चाहिए। तो तब से आ, मतलब आ, मैंने बहुत लेट स्टार्ट किया, uh, 2022 मिड ऑफ 2022 से ही मैंने प्रिपरेशन स्टार्ट किया है।
तो आपको मतलब आपका प्रिपरेशन में काफ़ी चैलेंजेस आपको फेस करना पड़ा होगा। तो आपका थोड़ा चैलेंजेस वो, वो क्या क्या स्टेट में आपको ज़्यादा चैलेंजेस या स्ट्रेस भी हुआ होगा तब थोड़ा बताएँगे।
हाँ, चैलेंजेस बहुत था, क्योंकि जैसे मैंने बोला कि मैंने बहुत let start किया। मैं सबको एडवाइस दूंगी कि आप लोग जल्दी स्टार्ट करें, मतलब पूरा प्रॉपर स्ट्रेटजी फॉलो करें। पर क्योंकि मैंने let start किया, मेरे पास उतना टाइम नहीं था कि हर चीज़ गो थ्रू करूँ, क्योंकि वैसा करती तो शायद मैं मतलब पास ही नहीं हो पाती। तो इसीलिए चैलेंजेस थे, क्योंकि ज़ीरो से स्टार्ट किया है फर्स्ट ऑफ ऑल, तो कुछ गाइडेंस था नहीं, तो खुद से ही आ, खुद से मतलब गाइडेंस था मेरे मेंटर से, बट खुद से ही कुछ कुछ चीज़ जैसे ट्रायल एंड एरर फेस भी गो थ्रू करना पड़ा, खुद से फिगर आउट करना पड़ा कि अच्छा ये मेरे लिए काम नहीं कर रहा है, मुझे इस वे से करना चाहिए। तो उसकी वजह से हाँ पैनिक बहुत था, पर समहाउ मतलब do and die situation था मेरे लिए, क्योंकि मुझे ये चाहिए ही था जैसे भी, तो वही समहाउ मतलब गो थ्रू किया।
तो आप ही आपने बताया मेंटर, या आपका मेंटर से मतलब क्या मतलब है, मतलब आपका मेंटर मतलब कौन था, या आपने कोचिंग को, कोचिंग वाला इंस्टीट्यूट से कोचिंग इंस्टीट्यूट कोचिंग इंस्टीट्यूट में ज्वाइन किया है?
हाँ, क्योंकि जैसे मैंने बोला एक्सपोजर नहीं था मेरा, आ, कोई ऐसा था नहीं जो मुझे बता सके कि अच्छा ये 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 प्रोसेस है, ऐसा पढ़ना पड़ता है, ये बुक्स है, ये बताने के लिए कोई था नहीं। तो मुझे लगा कि हाँ मुझे कोचिंग ज्वाइन करना चाहिए, वहीं से ही मुझे बेस्ट गाइडेंस मिल सकता है। तो मैंने एक कोचिंग ज्वाइन किया था, तो S P M I S academy join किया था मैंने, उनसे मैं 2022 जुलाई से ही जुड़ी हुई हूँ। तो उनके गाइडेंस, उन्होंने study materials, guidance, even motivation, क्योंकि एग्ज़ाम से पहले मतलब बहुत डीमोटिवेट होते हैं मतलब स्टूडेंट्स, तो मोटिवेशन में भी बहुत गाइडेंस मिला है। तो उनको भी मैं thank you बोलना चाहती हूँ कि उनके वजह से, उनके गाइडेंस के वजह से आज मैं जहाँ हूँ।
ठीक है, और भी हम लोग बा, बा, <clears throat> बातें करेंगे, अभी हम लेंगे एक छोटा सा ब्रेक। आ, फिर से स्वागत है हमारे चैनल पे। अभी हम <clears throat> Anisha जी से हम लोग जानना चाहेंगे कि आपने तो कोचिंग तो लिया है, तो वो कोचिंग आपका आ, ये पूरा प्रोसेस में कितना मतलब, मतलब उनका काम आया है, मतलब ये आपका कोचिंग?
काम बहुत आया है, क्योंकि मुझे कुछ पता नहीं था पहले, तो पूरा मतलब अच्छा सिलेबस बुक्स ऐसा होता है आ, मतलब जो सिलेबस होता है उनका प्रॉपर एक्सप्लेनेशन क्योंकि मैं मतलब बायोटेक्नोलॉजी बैकग्राउंड से आती हूँ वो एक प्रोफेशनल कोर्स है मतलब बहुत ही आ, कुछ भी रिलेटेड नहीं है सिविल सर्विसेज से। तो मैं साइंस बैकग्राउंड से भी आती हूँ तो पॉलिटी इकोनॉमिक्स ये सब मेरे लिए कम्प्लीटली न्यू था। तो आ, तो या जो स्टडी मटेरियल्स या जो एक्सप्लेनेशन मिला है मुझे कोचिंग से वो मेरे लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल था। मैं ये भी बोलना चाहती हूँ कि नेसेसरी नहीं है कि कोचिंग बहुत लोग बिना कोचिंग से भी पास करते तो ये नेसेसरी नहीं है कि आपको कोचिंग ही लेना चाहिए। पर हाँ अगर आपका सिचुएशन भी मेरे जैसा ही है जहाँ पे आपको एक्सपोजर नहीं है गाइडेंस नहीं है तो हाँ कोचिंग कैन डेफिनेटली हेल्प.
तो <clears throat> इसी पूरा मतलब इसी सिलेक्शन इसी सिलेक्शन प्रोसेस में तो तीन तीन होता है। तो आपका तीनों में से सबसे आपका या टफेस्ट वाला कौन सा? ये प्रीलिम्स मेन और इंटरव्यू जो होता है तो आपका मतलब हिसाब से
मेंस था टफेस्ट
वो क्यों?
क्योंकि उसमें प्रीलिम्स में ऐसा है कि मतलब नॉलेज आप जितना मतलब इंफॉर्मेशन एक्यूमुलेट कर सकते हो तो वो मतलब थोड़ा सा इजी हो जाता है उस वे से कि पूरा नॉलेज बेस्ड है पूरा ऑब्जेक्टिव है मतलब। बट मेंस ऐसा है कि मतलब नॉलेज भी चाहिए आपको उसको डिलीवर भी करना आना चाहिए और टाइम का भी बहुत लिमिट है तो उस वजह से। और क्योंकि जैसे मैंने बोला let start किया था तो ऐसा नहीं था कि बहुत पहले से एक्सपीरियंस था आंसर राइटिंग का। मतलब बहुत ही आ, कम टाइम में ही प्रिपेयर करने को मिला है मुझे तो इसलिए वो सबसे ज़्यादा चैलेंजिंग था मेरे लिए क्योंकि आंसर कंटेंट होते हुए भी उसको टाइम में ख़त्म करना वो मतलब बहुत आ, मेरे लिए आ, बहुत चैलेंजिंग था।
और <clears throat> आप ये पूरा ये आप आपने बताया कि आपने काफ़ी लेट से आपने स्टार्ट किया है प्रिपरेशन किया है। तो आप दिन में आपका दिन में कैसा रूटीन रखता था? आप दिन में कितना घंटा पढ़ता था? और आपने रूटीन रखा कि इसी समय पे इसी सब्जेक्ट को पढ़ना चाहिए ऐसा प्रॉपर रूटीन आपने रखा है क्या?
नहीं ऐसा प्रॉपर रूटीन नहीं था मेरा। मैंने सोचा था कि मैं बनाऊंगी ऐसा रूटीन पर वो हो नहीं पाया। तो एज इन वो एक जो प्रॉपर स्ट्रक्चर वाला रूटीन वैसा था नहीं। ब्रेक्स मतलब जब से मैंने सीरियस स्टडी स्टार्ट किया है तब मतलब सिर्फ आ, खाते वक्त आ, सोते वक्त आ, उस टाइम में ही मैंने ब्रेक लिया है। और और जो सब्जेक्ट्स पढ़ना है वो भी मतलब वही रूटीन नहीं बनाया था पर मतलब हाँ आज ये सब्जेक्ट को टैकल करूँगी वो ख़त्म होने के बाद उस सब्जेक्ट को फिर टैकल करूँगी। ऐसे मतलब माइंड में था मेरा। तो वही like as in total number of hours ऐसा था नहीं मेरा।
और आपका ये पूरा आपका जो ये अचीवमेंट है उसका क्रेडिट आपको किसको देना चाहेंगे?
क्रेडिट बहुत लोग को मैं देना चाहूँगी बिकॉज़ um, लोग एक वर्ड बोलते हैं सेल्फ मेड आई थिंक कोई भी ट्रूली सेल्फ मेड नहीं होता है मतलब कोई होता है बिहाइंड you जो आपको सपोर्ट करता है जिसकी वजह से आप आगे जा सकते हैं। तो फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल भगवान <clears throat> whichever God you believe in so I would like to thank God उसके बाद मेरे पेरेंट्स ऑफ़ कोर्स बिकॉज़ उनके सपोर्ट मोटिवेशन फाइनेंशियल हेल्प के बिना नहीं हो सकता था। उसके बाद मेरे मेंटोर्स क्योंकि उनका गाइडेंस बहुत मेरे लिए बहुत मतलब टर्निंग पॉइंट रहा है वो। उसके बाद मेरे फ्रेंड्स जिन्होंने मुझे सपोर्ट किया सो that मैं अपना पूरा कंसंट्रेशन दे सकी पढ़ाई में। तो उनको मैं थैंक यू बोलना चाहती हूँ।
और हमारे व्यूअर्स को आप कुछ टिप्स देना चाहेंगे जो इसी ये प्रेस्टिजियस एग्ज़ाम को प्रिपरेशन करने में क्या क्या करना चाहिए आंसर राइटिंग में और प्रीलिम्स के लिए मेंस और इंटरव्यू के लिए क्या क्या टिप्स या ट्रिक्स आपके तरफ़ से?
प्रीलिम्स के लिए फ़र्स्ट मैं बोलूँगी कि प्रिपरेशन जल्दी स्टार्ट करने से अच्छा है क्योंकि आपको इनफ टाइम मिलता है आप प्रॉपर अपना फाउंडेशन बिल्ड कर सकते हैं तो प्रिपरेशन जल्दी स्टार्ट करना अच्छा है। ऐसा नहीं है कि प्रिपरेशन जल्दी स्टार्ट नहीं हुआ तो आपका चांसेस कम है बट जल्दी स्टार्ट कर ले तो आपके लिए एडवांटेज होता है। तो प्रिपरेशन जल्दी स्टार्ट कीजिए फिर एन बुक्स पढ़िए न्यूज़पेपर्स फॉलो कीजिए एवरीडे मैं सजेस्ट करूँगी कि न्यूज़पेपर वो ही पढ़िए the Assam Tribune the Hindu Indian Express सब फॉलो कीजिए। एडिटोरियल पढ़िए आपका लैंग्वेज इम्प्रूव होता है। उसके बाद <clears throat> प्रीलिम्स बहुत ऑब्जेक्टिव होता है पिन पॉइंट आपको हर चीज़ याद करना पड़ता है। सो, वही प्रैक्टिस मेक्स परफेक्ट वाला। उसके बाद मेंस में answer writing practice time management मैं टाइमर रख के करती थी मतलब uh, कभी हो पाता था कभी नहीं हो पाता था बट वो टाइमर रख के मतलब माइंड में भी सो दैट मेंटली भी वो रजिस्टर हो जाए कि अच्छा इतना टाइम में इंट्रो ख़त्म होना चाहिए बॉडी कंक्लूजन ख़त्म होना चाहिए। Um, और मुझे कुछ दिन पहले सोशल मीडिया में एक क्वेश्चन आया था कि मैं पॉइंट वाइज लिखूं या ऐसे लिखूं? तो मैं बोलूँगी कि पॉइंट वाइज बेस्ट है क्योंकि अगर आप इनविजिलेटर के पॉइंट ऑफ़ व्यू से भी सुन मतलब इमेजिन करेंगे तो पॉइंट वाइज देखने में ज़्यादा क्लीन लगता है आंसर शीट में क्योंकि पैराग्राफ वाइज क्योंकि वो एग्जामिनर वर्ड बाय वर्ड नहीं पढ़ेगा, तो पॉइंट वाइज फिर आप एरोस यूज़ कर सकते हैं, डायग्राम्स, वेदर क्वेश्चन में पूछे या ना पूछे डायग्राम्स इंसर्ट कीजिए, मैप्स, तो ही टाइम मैनेजमेंट जैसे बोला, इसमें भी न्यूज़पेपर, उसके बाद इंटरव्यू के लिए, इंटरव्यू तो मोस्टली पर्सनालिटी डेवलपमेंट होता है, तो उसमें फैक्चुअल मतलब नॉलेज मैटर नहीं करता है, उसमें आपका पर्सनालिटी मैटर करता है, तो वही कॉन्फिडेंट रहना है।
हाँ, <clears throat> आपने जब प्रीलिम्स जब क्लियर कर लिया था तो उसमें डीएएफ जो होता है तो उसमें आपका प्रेफरेंस कैसा, प्रेफरेंस आपने किस किस को दिया था, कौन सा कौन सा पोस्ट के लिए?
प्रेफरेंस मेरा ACS first preference, फिर अर्बन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस, उसके बाद असम फाइनेंस सर्विस।
हाँ, और लास्टली लास्ट या लास्ट और और लास्टली मैं ये आपको पूछना चाहूँगा कि अभी काफ़ी एस्पिरेंट भी है जो इस बार क्लियर भी नहीं हो पाए, क्लियर क्लियर नहीं हो पाया जिनका, और काफ़ी है जो मतलब ये सिविल सर्विस लाइन में जाना चाहता है, और काफ़ी अभी आ, पहला जैसा नहीं, पहला पहला में तो कुछ एक्सपोजर नहीं होता था, अभी से तो स्कूल स्कूल लेवल से ही एक्सपोज होना शुरू हो गया कि ये सिविल सर्विस क्या है, ये क्या होना चाहिए।
हम्म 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 हम्म
तो आप और जो एस्पिरेंट जो करेगा तो उनके लिए आप क्या मैसेज देना चाहेंगे?
जो लोग क्लियर नहीं कर पाए अभी, उनके लिए मैं बोलना चाहूँगी कि आप होप लूज मत मत कीजिए, फिर से ट्राई कीजिए, बिकॉज़ बहुत कुछ मतलब आपको नहीं मिला ये आपको डिफाइन नहीं करता है, और इसका मतलब ये नहीं है कि आपको नहीं आता है, क्योंकि मैं बहुत लोग को जानती हूँ जिनका ऐसा नहीं है कि फॉर एग्जांपल मुझे मिला है अभी, तो ऐसा नहीं है कि उनका नॉलेज मेरे से कम है या मेरा उनसे ज़्यादा है, ऐसा नहीं है। मतलब बहुत कुछ मे बी उस टाइम पे फॉर एग्जांपल मेंस का अगर मैं एग्जांपल दूँ, मे बी उस टाइम पे कुछ रीज़न के वजह से वो लोग अच्छे से डिलीवर नहीं कर पाए, या मे बी नॉलेज है पर मे बी प्रेजेंटेशन में कहीं पे चूक हो गया, जैसे एग्जामिनर को चाहिए था वैसा हुआ नहीं है। तो इसीलिए मतलब आप फिर से होप लूज ना करें, फिर से आप दें, क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि फ़र्स्ट अटैम्प्ट में ही हो। बहुत लोग ऐसा है जो लोग फोर्थ फिफ्थ अटैम्प्ट में भी सक्सेसफुल होते हैं, और जो फ्रेश एस्पिरेंट्स हैं उनको मैं बोलूँगी कि आप डेडिकेटेड रहिए, और अगर आप डेडिकेटेड रहेंगे, प्रॉपर स्ट्रेटजी फॉलो करेंगे तो ऑफ कोर्स सक्सेस मिलेगा ही।
आ, आपका ये कितना कितना बार का अटेम्प्ट है?
मेरा ये फर्स्ट अटेम्प्ट है।
आ, पहला भी आपने आ, दूसरा एग्ज़ाम ऐसा भी दिया था?
दूसरा हाँ, असम डायरेक्ट रिक्रूटमेंट वो दिया था मैंने, और वहाँ पे मेरा सिलेक्शन भी हुआ था, और आ,
हम्म।
हाँ, मैंने पहले भी एग्ज़ाम दिया था असम डायरेक्ट रिक्रूटमेंट, जिसमें मेरा सिलेक्शन भी हो गया था और मेरा पोस्टिंग भी हो गया था और ज्वाइन भी कर लिया था मैंने ऑफिशियली। पर उसके बाद क्योंकि मुझे लगा कि मैं हैंडल नहीं कर पाऊँगी दोनों चीज़, क्योंकि मैं मेरा प्रिपरेशन लेवल उस लेवल पे नहीं था कि मतलब हाँ सब कुछ पढ़ लिया है अभी बस रिवाइज ही करना है, उस लेवल पे मैं नहीं थी। मतलब मुझे लगा बहुत कुछ प्रैक्टिस और चाहिए था, तो मुझे लगा कि अगर मैं दो चीज़ एक बार में करूँगी तो मुझे शायद मेंस भी पास नहीं करना था, तो दोनों में से मुझे एक चूज़ करना ही पड़ता। तो मैंने रिस्क लिया, मैंने रिज़ाइन कर दिया। आई थिंक थ्री फोर डेज़ के बाद ही रिज़ाइन कर दिया। वो डिसीजन इजी नहीं था मेरे लिए क्योंकि रिस्की था, क्योंकि बहुत लोग ने मुझे बोला कि अगर बाद में नहीं मिला तो वेस्ट ऑफ टाइम हो जाए। वेस्ट ऑफ टाइम नहीं, मतलब तुमको गिव अप नहीं करना चाहिए क्योंकि फाइनेंशियली बहुत प्रेशर था मेरे पे। तो मतलब बस वन मंथ ही बाकी था, I think less than one month बाकी था मेंस के लिए। तो बहुत लोगों ने बोला कि नहीं वन मंथ तो जैसे भी मतलब वो हो कर लो, मतलब एडजस्ट कर लो। पर मेरा पॉइंट ऑफ व्यू ऐसा था कि एग्जैक्टली वन मंथ ही तो बाकी है, तो इसमें अगर मैं पूरा अपना सब कुछ नहीं दूंगी तो कैसे होगा। तो मैंने ये डिसीजन लिया कि नहीं, क्योंकि मेरा एक्चुअल गोल सिविल सर्विस ही था, तो मुझे लगा कि नहीं मुझे रिज़ाइन कर देना चाहिए क्योंकि बा, बाद में अगर रिग्रेट रह रह गया तो तो इसलिए मैंने रिज़ाइन कर दिया।
तो और आपने ऐसा सोचा कि नहीं अभी आपने APSC अभी क्लियर कर लिया है तो अभी यूपीएससी में आप कभी ट्राई करने का कभी सोचा है या उस?
हाँ, पहले नहीं सोचा था क्योंकि मुझे इतना पता नहीं था ये सब, तो उस टाइम में कॉन्फिडेंस भी नहीं था मेरा कि मैं कर भी पाऊँगी। तो अभी सोच रही हूँ, प्रॉपर एक स्ट्रेटजी बनाना पड़ेगा क्योंकि उतना टाइम नहीं है मेरा जितना पहला था, उतना टाइम नहीं है, तो सोच रही हूँ, देखते हैं।
आ, <clears throat> तो तो ये था आ, आज का हमारा वो अनिशा जी ने उनका एक्सपीरियंस अपना शेयर किया। तो अनिशा जी आपको बहुत बहुत धन्यवाद Hills Live की तरफ से आपका वैल्यूएबल टाइम हमें देने के लिए।
Thank you.
तो इसी के साथ मैं आप सभी से विदाई लेना चाहूँगा। जुठाई जुठाई।